देश में लागू लोगडाउन के दोरान मजदूरों के पलायन की बेहत मार्मिक तस्वीरे सामने आती है जो तस्वीर आप देख रहे हैं वह इन दौर में पलायन कर रहे एक मजदूर की है जो खुद बैल के साथ गाड़ी में बंधा हुआ है इनकी मजदूरी अ है कि काम धंधा बंध होने के कारण पैसे न होने के कारण इन्हें घर लोटना पड़ा और घर लोटने के लिए भी उनके पास पैसे नहीं थे इसलिए एक बैल बेट चुके थे और एक बैल के साहारे गाड़ी खीची नहीं जा सकती थी दूसरी बैल नहोने के कारण चिलचिलाती धूप और तपती दोपहरी में एक मजदूर बैल गाड़ी खीचने को मजबूर था गाड़ी में एक तरफ बैल जुता था तो दूसरी तरफ मजदूर इसी तरह बैल गाड़ी को आगे खीचते हुए या मज़दूर गाड़ी में उसकी छोटी सी बेटी, ग्रिहस्ती और परिवार को लादे चला जा रहा था बैल के साथ खुद को जोतने वाले श्रमिक का नाम राहूल है और यह महू का रहने वाला है रोजी रोटी के तराश में कुछ समय पहले इंदौर आया था, यहां उसने बैल गाड़ी खरीदी और हममाली करने लगा सब कुछ ठीक ठाक था कि बीच में कोरोना की दस्तक हुई जिससे इनकी जिंदगी पूरी तरीके से तहस नहस हो गई लोगडाउन के कारण काम धंदा बंध हो गया, कुछ दिन जैसे तैसे काटे लेकिन धीरे धीरे घर में अनाज और जेब में पैसे खत्म होने लगे मजबूरन राहूल को अपनी एक बैल बेचनी पड़ी और मजबूरी की मार तो देखिये की 15,000 की बैल उसने 5,000 में बेची खुद बैल के साथ बंध के अपने घर के लिए अपने परिवार को लेकर निकल पड़ा यह तस्वीर दिल दहला देने वाली है सिर्फ राहूल ही नहीं ऐसे न जाने कितने मजबूर है जो लाचारी और मजबूरी के कारण तकलीफे उठा कर अपने घर के लिए निकल पड़ी है